Hi guys, welcome to our channel Medu. और आज हम लोग पढ़ेंगे Placental barrier. तो पहले देख लेते हैं Placental barrier कहाँ होता है। Placental barrier होता है जो मैटरनल ब्लड होता है और उधर जो हमारा फिटस ब्लड होता है इन और ब्लड वेसल्स होता है, इन दोनों के बीच में रहता है हमारा Placental barrier. इन दोनों ब्लड को अलग करके रखता है क्योंकि इन दोनों के जो आरबीसीज का स्ट्रक्चर है वो थोड़ा डिफरेंट होता है, हीमोग्लोबिन थोड़ा डिफरेंट होता है, तो इसलिए इन दोनों ब्लड को सेपरेट करना ज़रूरी है। और इसी एक वजह से हमारा कुछ क्लिनिकल इम्पोर्टेंस भी है, बाद में हम लोग पढ़ेंगे। पहले इसका देख लेते हैं कॉन्स्टिट्यूएंट्स क्या है, मतलब ये किस चीज़ से बना है। तो कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ Placental barrier, तो इसका बाहर से अंदर आएंगे तो सिंसिटियोट्रोफोब्लास्ट रहता है, सिंसिटियोट्रोफोब्लास्ट, उसके बाद आता है साइटोट्रोफोब्लास्ट, और साइटोट्रोफोब्लास्ट अप टू ट्वेंटी वीक्स तक रहता है। उसके बाद थर्ड में आता है बेसमेंट मेम्ब्रेन ऑफ साइटोट्रोफोब्लास्ट, उसका जो बेसमेंट मेम्ब्रेन होता है साइटोट्रोफोब्लास्ट का, और उसके बाद आता है mesoderm in core of villus. अगर आपको सिंसाइटियोट्रोफोब्लास्ट या साइटोट्रोफोब्लास्ट क्या है ये पता नहीं है तो आप हमारा अगला पहला वाला जो वीडियो डाला हुआ है उसे देख लीजिए ब्लास्टोसिस्ट फॉर्मेशन के ऊपर। और उसके बाद हमारा चार नंबर पे बोल दिए कि mesoderm in core of villus. पाँच में आता है endothelium and basement membrane of capillaries, जो फिटस का कैपिलरीज होता है उसका एंडोथेलियम एंड बेसमेंट मेम्ब्रेन। और इसका Placental barrier का क्या फीचर्स है, in later part of pregnancy, मतलब थोड़े दिन बाद प्रेगनेंसी के, तो इसका जो न्यूट्रिशन डिमांड्स है वो इंक्रीज होता है फीटस का, और जो Placental barrier होता है वो become thin to increase the efficiency of transport. Transport अब बढ़ाना होगा across the placental barrier. At the end of the pregnancy, जब प्रेगनेंसी ख़त्म होने वाला है तो ये Placental barrier का जो एफिशिएंसी है वो डिक्रीज हो जाता है। क्यों? क्योंकि डिपोजिशन ऑफ फाइब्रिलेटेड मटेरियल, इसमें फाइब्रिलेटेड मटेरियल आ जाता है ऑन the इसके जो सरफेस होता है उसके ऊपर, तो उसके वजह से Placental barrier का थोड़ा डेफिशिएंसी कम हो जाता ज़्यादा होता है। तो शुक्रिया दोस्तों, आपको Placental barrier के ऊपर ये शॉर्ट वीडियो था, खूब ही छोटा वीडियो था। तो आपको अगर ये पसंद आया, कुछ टॉपिक्स के ऊपर अगर चाहते कि और ज़ोर देना तो कमेंट में ज़रूर बताइए, और अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक।